एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ही क्या है, अनुवाद है। जिस भाषा से यहाँ पर हम अनुवाद करते हैं वो भाषा क्या है, स्रोत भाषा है, और जिस भाषा में हम अनुवाद करते हैं वह लक्ष्य भाषा है। नमस्कार, मैं हूं हर्षिता, Vidhyaashram पीयू कॉलेज में Hindi लेक्चरर हूं। आज हम द्वितीय PUC के जो पाठ्यक्रम है उसमें जो चतुर्थ सोपान है व्याकरण तथा रचना भाग, उसमें जो है अनुवाद को आज हम देखेंगे। देखिए, अनुवाद जो है बहुत ही प्राचीन काल से जो है उसकी जो उपयोगिता जो है होते हुए आ रही है, मगर पहले से जो अनुवाद की जो अर्थ और उसके साथ साथ उसकी जो यहाँ पर क्षेत्र है उसमें यहाँ पर विस्तार जरूर हुआ है। तो आइए पहले हम अनुवाद क्या है ये यहाँ पर देखेंगे। देखिए, यहाँ पर कुछ व्याख्या जो है या फिर कुछ अनुवाद की जो अर्थ बताने के लिए ये जो वाक्य दिए गए हैं, तो यहाँ पर अलग-अलग तरीके के वाक्य दिए गए, क्योंकि आप आसानी से किसी भी वाक्य में आप अनुवाद को समझ सके। देखिए, एक भाषा या पाठ्य में निहित अर्थ को दूसरी भाषा में भाषांतरित करना ही अनुवाद है। एक भाषा में निहित जो अर्थ है उसको दूसरी भाषा में भाषांतरित करना ही अनुवाद है। और एक तरह से हम क्या देख सकते हैं यहाँ पर, एक भाषा या पाठ में निहित अर्थ या फिर संदेश को दूसरी भाषा में यथावत व्यक्त करना, जैसे कि तैसे ही यहाँ पर क्या है व्यक्त करना, एक भाषा से दूसरी भाषा में यथावत व्यक्त करना जो है, जो संदेश हो या फिर या जो पाठ्य सामग्री है उसे हम क्या कहते हैं, अर्थ जो है उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पर अनुवाद कहते हैं। वही एक भाषा में व्यक्त विचारों को दूसरी भाषा में व्यक्त करना ही अनुवाद है। और आसानी से यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं इस वाक्य में, देखिए, एक भाषा में व्यक्त विचारों को दूसरी भाषा में जो है व्यक्त करना ही अनुवाद है। बहुत ही सरलता से यहाँ पर हम अनुवाद के बारे में समझ सकते हैं। वही कही गई बात को दूसरी भाषा में कहना अनुवाद है। उससे भी सरल जो है, इससे भी सरल यहाँ पर हमें अनुवाद के बारे में अच्छे से समझ में आ जाती है। क्या है, कही गई बात जो है उसे क्या है दूसरी भाषा में, एक भाषा में कही हुई बात को ही उस दूसरी भाषा में कहना ही अनुवाद है। कितनी सरलता से यहाँ पर हम इन सभी वाक्यों से जो है यहाँ पर अनुवाद की जो अर्थ है उसे समझ सकते हैं। तो आइए अभी हम अनुवाद की जो शाब्दिक अर्थ है उसको यहाँ पर हम देखेंगे। देखिए, अनुवाद शब्द की उत्पत्ति दो शब्द मिलने से हुई है, अनु प्लस वाद। अनु और वाद ये जो दो शब्द हैं इनके मिलने से यहाँ पर अनुवाद शब्द की उत्पत्ति हुई है। तो वाद शब्द जो है संस्कृत के वद धातु से बना है, संस्कृत के वद धातु से वाद शब्द बना है। तो वद का अर्थ यहाँ पर क्या है, बोलना। संस्कृत में वद का अर्थ यहाँ पर क्या है, बोलना है। तो इसी वाद शब्द में अनु उपसर्ग जुड़कर क्या है यहाँ पर अनुवाद शब्द बना है।
तो उसका अर्थ यहाँ पर क्या है, प्राप्त कथन को पुनः कहना। तो अनुवाद शब्द का अर्थ यहाँ पर जब वाद शब्द पर अनु उपसर्ग जुड़कर अनुवाद शब्द बनता है तो यहाँ पर अनुवाद शब्द की जो शाब्दिक अर्थ है क्या बन जाती है, प्राप्त कथन का पुनः कहना, मतलब कही हुई बात को क्या है फिर से कहना। जैसे कुछ समय पहले हमने देखा था ना, एक भाषा में कही हुई बात को दूसरी भाषा में कहना, ये यहाँ पर हम देख सकते हैं, वही अर्थ है। देखिए अनुवाद शब्द जो है उसकी जो अंग्रेजी रूप क्या है यहाँ पर, ट्रांसलेशन। तो जिस तरह अनुवाद शब्द दो शब्द मिलने से उसकी उत्पत्ति होती है, तो वैसे ही यहाँ पर ट्रांसलेशन शब्द भी दो शब्द मिलने से या फिर जुड़ने से हुई है। कौन से शब्द, ट्रांस और लेशन। तो ट्रांस प्लस लेशन, ये जो दो शब्द हैं उनके मिलने से जो है यहाँ पर अनु ट्रांसलेशन शब्द की उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ क्या है यहाँ पर, बात को दोहराना है। तो आइए अभी हम उसकी जो परिभाषा है उसको यहाँ पर देखेंगे। अभी तो आपने अनुवाद शब्द की जो अर्थ है, फिर अनुवाद की जो अर्थ है उसको देखा। देखिए परिभाषा जो है आप देखेंगे, व्याख्या जो की गई है उसे देखेंगे तो और भी अच्छे से आप अनुवाद के बारे में क्या है जान लेंगे। देखिए कैटफोर्ड जी जो है, ये कैटफोर्ड जी यहाँ पर क्या कहते हैं अनुवाद के बारे में, एक भाषा की पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा की समानार्थक पाठ्य सामग्री से प्रतिस्थापना ही अनुवाद है। एक भाषा की जो पाठ्य सामग्री होती है उसी पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा में यहाँ पर प्रतिस्थापना करना ही क्या है, अनुवाद है करके कैटफोर्ड जी यहाँ पर कहते हैं। वही देवेंद्रनाथ शर्मा जी यहाँ पर क्या कह रहे हैं, विचारों को एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना अनुवाद है। देखिए अनुवाद की जो परिभाषा है बहुत सारे लोगों ने की है, मगर मैंने कुछ चार लोगों की, ऐसे लोगों की अनुवाद की जो परिभाषा आपके लिए चुनी है जो बहुत ही आसानी से और बहुत ही सरलता से आपको समझ में आ जाए। देखिए देवेंद्रनाथ शर्मा यहाँ पर क्या कह रहे हैं, तो एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना है क्या है, अनुवाद है करके यहाँ पर देवेंद्रनाथ शर्मा जी कहते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर भोलानाथ तिवारी जी। देखिए भोलानाथ तिवारी जी क्या कह रहे हैं यहाँ पर, किसी भाषा में प्राप्त सामग्री को दूसरी भाषा में भाषांतरण करना अनुवाद है। क्या कह रहे हैं वो, एक भाषा में प्राप्त सामग्री, एक भाषा से जो है प्राप्त सामग्री जो मिलती है उसे जो है दूसरी भाषा में दो भाषांतरण करना ही यहाँ पर क्या है, अनुवाद है करके भोलानाथ तिवारी जी कहते हैं। अभी दंगल जाल्टे, दंगल जाल्टे जी यहाँ पर क्या कह रहे हैं, स्रोत भाषा के मूल पाठ के अर्थ को लक्ष्य भाषा के परिनिष्ठित पाठ के रूप में रूपांतरण करना ही अनुवाद है करके यहाँ पर दंगल जाल्टे जी कहते हैं। देखिए यहाँ पर याद रखने की जो बात है आपको क्या है, लक्ष्य स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा। तो स्रोत भाषा के जो मूल पाठ के जो अर्थ है उस अर्थ को जो है लक्ष्य भाषा के परिनिष्ठित पाठ के रूप में यहाँ पर रूपांतरण करना ही अनुवाद है करके यहाँ पर दंगल जाल्टे जी कहते हैं। तो क्या है स्रोत भाषा मतलब लक्ष्य भाषा मतलब क्या है? अगर आप अनुवाद के बारे में अच्छे से समझना चाहते हैं तो ये जानना बहुत ही जरूरी है। देखिए स्रोत भाषा से लक्ष्य भाषा में यहाँ पर क्या है, रूपांतरण या फिर भाषांतरण करना। देखिए उदाहरण में यहाँ पर एक बात बताती हूँ। अभी एक पुस्तक है जिसे जो है यहाँ पर अंग्रेजी भाषा में उसकी रचना की गई है, उसकी मूल भाषा क्या बन जाती है, अंग्रेजी। तो अंग्रेजी में एक ग्रंथ की यहाँ पर रचना की गई है, उसी ग्रंथ को जो है आप अगर HINDI में अनुवाद करेंगे मतलब ट्रांसलेट करेंगे तो वह क्या बन जाता है यहाँ पर, लक्ष्य भाषा। मतलब एक ग्रंथ लीजिए, एग्जाम्पल के लिए एक अंग्रेजी में लिखी हुई एक ग्रंथ, ठीक है, चाहे वो नॉवेल हो या फिर नाटक हो, कुछ भी हो, ठीक है, तो उससे जो है यहाँ पर लक्ष्य भाषा में मतलब HINDI भाषा में जो है रूपांतरण करना या फिर भाषांतरण करना क्या है, अनुवाद कहलाता है। तो यहाँ पर स्रोत भाषा कौन सी है, अंग्रेजी भाषा, और लक्ष्य भाषा कौन सी है, HINDI. समझ में आ गया? जिस भाषा से यहाँ पर हम भाषांतरण या फिर रूपांतरण करते हैं या फिर अनुवाद करते हैं वो जो भाषा है यहाँ पर स्रोत भाषा कहलाती है। और जिस भाषा में हम अनुवाद करते हैं, जिस भाषा में हम ट्रांसलेट करते हैं उसे हम लक्ष्य भाषा कहते हैं। देखिए अभी अनुवाद की जो अर्थ और परिभाषा जो है आपने समझ लिया है। तो अनुवाद की जो आवश्यकता एवं महत्व है उसे बहुत ही संक्षिप्त रूप में मैं आपको समझा रही हूँ, उसे जानना बहुत ही जरूरी है। देखिए न्यायालय में, शिक्षा में, सरकारी कार्यालय, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, साहित्य, जनसंचार, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, वाणिज्य, संस्कृति आदि में अनुवाद को प्रयोग किया जाता है। ऐसी कौन सा क्षेत्र है जहां पर अनुवाद का प्रयोग नहीं किया जा रहा? साहित्य में कर रहे हैं, साहित्य में तो यहाँ पर बहुत ही प्राचीन काल से ही हम क्या है अनुवाद की जो उपयोगिता है उसे, उसकी जो अस्तित्व है उसे देख सकते हैं।
और उसके बाद क्या है यहाँ पर, अभी तो विज्ञान में, विज्ञान में तो इसकी आवश्यकता बहुत ही जरूरी है। तो विज्ञान क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, वाणिज्य क्षेत्र में, देखिए वाणिज्य क्षेत्र में, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो है यहाँ पर अभी फिलहाल अनुवाद की जो उपयोगिता जो है बहुत ही जरूरी है। अनुवाद एग्जाम्पल क्या है, एक देश से कोई जो है, एक देश से कोई दूसरे देश में जाता है और वहां पर कोई व्यापार व्यवहार करता है, तो उस संदर्भ में क्या है, यहाँ पर भाषांतरण करने वालों की आवश्यकता पड़ती है, ट्रांसलेटर की आवश्यकता पड़ती है। तो उस संदर्भ में अनुवाद की आवश्यकता बहुत ही जरूरी है। वाणिज्य क्षेत्र में, व्यापार क्षेत्र में, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में। और उसके बाद अभी तो क्या है, प्रौद्योगिकी में, जनसंचार और क्या है, संस्कृति में भी अभी तो फिलहाल अनुवाद की आवश्यकता बहुत ही है। और उसके साथ साथ बैंक, बैंक में भी यहाँ पर क्या है, अनुवाद की आवश्यकता पड़ती है। और उसके साथ साथ शासन में, सरकारी कार्यालयों में, देखिए सरकारी कार्यालयों में भी यहाँ पर कितनी अनुवाद की आवश्यकता पड़ती है, है ना। तो इस तरह हर क्षेत्र में अभी हम ऐसे देखेंगे तो ऐसा कोई क्षेत्र ही नहीं छूटता कि जहां पर अनुवाद की आवश्यकता ना हो। तो बहुत ही संक्षिप्त रूप में मैंने यहाँ पर आपको बताया है, क्योंकि इसके बारे में विस्तृत रूप में आप आगे जाकर डिग्री में जो है यहाँ पर आप जानोगे। बहुत ही जो महत्व है, बहुत ही प्रामुख्यता जो है यहाँ पर अनुवाद को फिलहाल प्रस्तुत संदर्भ में क्या है, मिल रहा है। देखिए जिसकी उपयोगिता जो है या फिर आवश्यकता जो है अभी हम इन सभी क्षेत्रों में हमने देखा, वहीं पर हमें क्या पता चलते है उसके महत्व क्या है, उसकी प्रामुख्यता क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है फिलहाल के संदर्भ में, ये अभी हम बहुत अच्छे से इसी में समझ सकते हैं। नेक्स्ट, अनुवाद की प्रक्रिया। अगर आपके प्रश्न पत्र में जो पूछेंगे कि अनुवाद क्या है, अनुवाद कीजिए करके, तब क्या है आपको ये ज्ञान रहना जरूरी है ना कि अनुवाद किस तरह करना है, क्या है करके, उसकी प्रक्रिया के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है। देखिए अनुवाद की प्रक्रिया के बारे में बहुत सारे विद्वानों ने यहाँ पर क्या है, अपना ही एक अलग-अलग जो प्रक्रिया जो है उसको प्रकट किया है, ठीक है, अपना ही एक अलग-अलग मत जो है उसे प्रकट किया है। मगर मैंने जो नायडा जी जो है उन्होंने जो यहाँ पर अनुवाद की प्रक्रिया के बारे में कहा है उसको लिया है एक उदाहरण के तौर पर, क्योंकि इसे जो है आप बहुत ही सरलता से समझ सकते हो आपके इस स्तर पर, ठीक है। तो देखिए नायडा जी की जो प्रमुख तीन जो सोपान है यहाँ पर, प्रमुख तीन सोपान जो है यहाँ पर वो लिखते जाते हैं या फिर प्रकट करते हैं अनुवाद प्रक्रिया में। क्या है, एक तो विश्लेषण, तीन सोपान कौन से है वो, एक तो विश्लेषण, विश्लेषण मतलब एनालिसिस करना, और अंतरण, अंतरण मतलब ट्रांसफर करना, ट्रांसफर। देखिए पुनर्गठन तीसरा है, तीसरा सोपान यहाँ पर पुनर्गठन मतलब रीस्ट्रक्चरिंग। पुनर्गठन का अर्थ क्या है यहाँ पर? रीस्ट्रक्चरिंग। देखिए नायडा जी कहते हैं कि इन तीन सोपानों से होकर क्या है, अनुवाद की प्रक्रिया चलती है करके। पहले विश्लेषण करना, अंतरण करना और पुनर्गठन करना। आइए इसके आरेख जब हम देखेंगे तो और भी अच्छे से आप उसे समझ सकते हो। देखिए आरेख, देखिए पहले स्रोत भाषा से, अभी कुछ ही समय पहले मैंने आपको समझाया कि स्रोत भाषा क्या है और लक्ष्य भाषा क्या है करके। तो अभी फिर से मैं बोल देती हूँ, जिस भाषा से यहाँ पर हम अनुवाद करते हैं वो भाषा क्या है, स्रोत भाषा है, और जिस भाषा में हम अनुवाद करते हैं वह लक्ष्य भाषा है। तो देखिए स्रोत भाषा की जो समझ लीजिए एक ग्रंथ है या फिर पाठ्य सामग्री है या फिर विचार है या फिर जो भी है, ठीक है, उससे यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसका पहले विश्लेषण करेंगे। विश्लेषण करना मतलब क्या है, उसको एनालिसिस करेंगे, पहले उसे पढ़ेंगे, उसे समझेंगे। पहले चाहे वो एक वाक्य हो सकती है या फिर एक ग्रंथ ही हो सकती है या फिर एक कविता ही हो सकती है, कुछ भी हो, है ना, चाहे वाक्य हो, ग्रंथ हो या फिर कविता हो या फिर कोई भी एक विचारधारा हो, कुछ भी हो, उसे क्या है, स्रोत भाषा में जो भी यहाँ पर कहा जाता है उसे हम क्या करेंगे, पहले उसका विश्लेषण करेंगे। विश्लेषण में क्या आता है यहाँ पर, उसका एनालिसिस करना, मतलब उसे हम पढ़ते हैं, पढ़कर पहले हम उसे समझते हैं, उसके अर्थ को समझते हैं, है ना। पहले हमें समझना है ना, क्योंकि दूसरी भाषा में अगर उसका भा, भाषांतरण या फिर उसका अनुवाद करना है तो तो पहले हमें उसे पढ़ना है अच्छे से, फिर उसके अर्थ जो है उसे समझना है, तो उसका विश्लेषण करना है। उसके बाद क्या आता है यहाँ पर, अभी विश्लेषण हो गया, विश्लेषण से अंतरण, अंतरण मतलब यहाँ पर ट्रांसफर करना है ना, तो स्रोत भाषा से उसके अर्थ को समझकर हम पहले क्या करेंगे यहाँ पर, लक्ष्य भाषा में किस तरह ट्रांसफर करना, मतलब किस तरह पर उसके अंतरण करना है वो हम करते हैं। तो अंतरण करने के बाद जो है यहाँ पर पुनर्गठन, किसमें, लक्ष्य भाषा में। तो क्या करते हैं यहाँ पर, फिर से पुनर्गठन क्या है, उसका पुनर्स्थापना जो है हम क्या कहाँ पर करते हैं, लक्ष्य भाषा में हम करते हैं। तो स्रोत भाषा की पाठ्य सामग्री को लक्ष्य भाषा के समानार्थक पाठ्य सामग्री में प्रतिस्थापना करना या फिर पुनर्स्थापना करना या फिर रूपांतरण, भाषांतरण जो भी है करना क्या है यहाँ पर, अनुवाद है। नेक्स्ट, अनुवादक के गुण। देखिए अभी आपको यहाँ पर पांच अंक के लिए देंगे, पांच वाक्य देंगे, तब आप अनुवाद करेंगे तो भी जो है तब यहाँ पर आप में क्या होना जरूरी है, अनुवादक के जो गुण है वो रहना जरूरी है। तो क्या है अनुवादक के गुण? देखिए पहला है भाषाओं का समुचित ज्ञान होना जरूरी है।
चाहे वो स्रोत भाषा हो या फिर लक्ष्य भाषा, दोनों भाषाओं का यहाँ पर समुचित ज्ञान जो है होना बहुत ही जरूरी है, स्रोत भाषा का भी और लक्ष्य भाषा का भी। इसीलिए भाषाओं का एक समुचित ज्ञान, अच्छे से ज्ञान जो है होना जरूरी है। नेक्स्ट, संबंधित विषय का संपूर्ण ज्ञान, उससे संबंधित जो विषय है, एग्जाम्पल एक ग्रंथ है, उसको आप यहाँ पर अनुवाद कर रहे हो तो उसके लिए उस भाषा, मतलब जिसके बारे में जो ग्रंथ है उस विषय के बारे में आपको अच्छे से ज्ञान, नॉलेज रहना बहुत ही जरूरी है। और उसके बाद स्वतंत्र विचार शक्ति, हाँ ठीक है, अनुवादक जो है एक भाषा में लिखी हुई विचारधाराओं को ही या फिर उसके अर्थ को ही क्या है सिर्फ भाषांतरण करता है, मगर उसके साथ साथ वह अपने अस्तित्व को नहीं खोता, उसका अपना एक विचार शक्ति होना जो है बहुत ही जरूरी है। नेक्स्ट, अनुवाद विधा का पूरा ज्ञान। देखिए अनुवाद विधा का जो है पूरा ज्ञान, मतलब अनुवाद के बारे में यहाँ पर संपूर्ण ज्ञान रहना बहुत ही जरूरी है। अभी जो आप देख रहे हो ये सभी जो है अनुवाद के बारे में, स्पेशली अनुवाद की प्रक्रिया के बारे में, अनुवादक के अच्छे गुण कौन से रहने चाहिए इसके बारे में, उसके प्रकारों के बारे में, इस सब के बारे में क्या है यहाँ पर अच्छे से ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है, तभी वो एक सफलतापूर्वक अनुवाद जो है वह कर सकता है। और एक प्रामाणिकता एवं मौलिकता, देखिए प्रामाणिकता के गुण होना और उसके साथ साथ मौलिकता के गुण एक अनुवादक में होना बहुत ही जरूरी है। तो उसके रहने पर ही क्या है उसका, और उसके साथ साथ ये जो स्वतंत्र विचार शक्ति है उसके होने पर तो क्या होता है, अगर उन उसके प्रस्तुत विचारधारा या फिर क्या है भाषाओं के बारे में अगर उसे अच्छे से ज्ञान हो तो वो अच्छे से अनुवाद कर सकता है। तो क्या है ये सभी अच्छे अनुवादक के गुण हैं। नेक्स्ट, अनुवादक के कुछ प्रमुख भेद। अनुवाद के जो है कुछ प्रमुख प्रकारों को यहाँ पर बताया है, इसको मैं अभी आपको डिटेल में नहीं बताऊंगी क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा था कि आप क्या है डिग्री के स्तर पर आगे जाकर क्या है यहाँ पर इसके बारे में सभी डिटेल में आप पढ़ने वाले हो। इसीलिए देखिए गद्य गद्य पद्य के आधार पर गद्यानुवाद, पद्यानुवाद, छंद मुक्तानुवाद करके यहाँ पर उनकी विधा को हम देख सकते हैं। मतलब गद्य का अनुवाद करेंगे तो गद्यानुवाद, पद्य का अनुवाद करेंगे तो पद्यानुवाद। इस तरह यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं, गद्य पद्य के आधार पर इन तीनों जो अनुवाद है उसको हम देख सकते हैं, अनुवाद के भेद को। नेक्स्ट आता है साहित्य विधा के आधार पर। देखिए काव्यानुवाद, नाट्यानुवाद, कथानुवाद या फिर अन्य साहित्य के विधा जैसे निबंध, आत्मकथा। देखिए अगर आप काव्य का अनुवाद करेंगे, कविताओं का काव्य का अनुवाद करेंगे तो वो काव्यानुवाद कहलाएगा। वही आप नाटक का अनुवाद करेंगे, नाटक का अनुवाद करेंगे, ड्रामा जो है उसका अनुवाद करेंगे तो नाट्य अनुवाद या फिर कथा अनुवाद। तो इस तरह यहाँ पर, और उसके साथ साथ देखिए अन्य साहित्यिक विधाओं का जो अनुवाद है जैसे निबंध हो, आत्मकथा हो या फिर जीवनी हो, संस्मरण हो, ठीक है, ऐसे बहुत सारे विधा भी है, तो उनका अनुवाद भी यहाँ पर इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है प्रकृति के आधार पर देखिए, ये बहुत ही जरूरी है। शब्दानुवाद, भावानुवाद, छायानुवाद, सारानुवाद, व्याख्या अनुवाद, आशु अनुवाद, आदर्श अनुवाद और रूपांतरण, ये सभी प्रकृति के आधार पर, चाहे किसी में भी आप करो तो उसके प्रकृति के अनुपार अनुवाद पर, मतलब आप सिर्फ शब्द के अंतर्गत शब्द के रूप में यहाँ पर आप अनुवाद करेंगे तो वह शब्दानुवाद कहलाएगा, शाब्दिक अनुवाद कहलाएगा। तो इसकी ज्यादा यहाँ पर क्या है, महत्वता जो है अनुवाद क्षेत्र में नहीं है। सिर्फ पारिभाषिक शब्दावली के अंतर्गत इसकी महत्वता को हम इस तरह के अनुवाद की महत्वता को, शब्दानुवाद की महत्वता को हम देख सकते हैं। नेक्स्ट भावानुवाद, ये बहुत ही जरूरी है यहाँ पर। देखिए जैसे अभी हमने पहले से भी परिभाषा के अंतर्गत सभी देखा ना, तो एक पाठ्य सामग्री की भाव या फिर जो अर्थ है उसका अनुवाद करना ही दूसरी भाषा में अनुवाद है, तो वो भाव अनुवाद, अगर आप भाव का अनुवाद करेंगे। छाया अनुवाद, सार अनुवाद, जिसे सार का अनुवाद करेंगे तो सारा अनुवाद कहलाएगा। आशु अनुवाद, जो आशय रहता है सिर्फ उस आशय का अनुवाद करेंगे तो आशु अनुवाद कहलाएगा। ठीक है, तो इस तरह जो है यहाँ पर प्रकृति के आधार पर कुछ आठ जो भेद हैं हम अनुवाद के देख सकते हैं। नेक्स्ट विषय के आधार पर, देखिए विषय के आधार पर में हम क्या क्या देख सकते हैं यहाँ पर, ललित साहित्य अनुवाद, धार्मिक पौराणिक साहित्य अनुवाद, वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद, विधि का अनुवाद, और उसके साथ साथ प्रशासनिक अनुवाद, मानविकी एवं समाजशास्त्र का अनुवाद, संचार माध्यमों की सामग्री का अनुवाद आदि। तो किस विषय में आप अनुवाद करेंगे उस विषय के आधार पर यहाँ पर अगर हम भेद को देखेंगे तो वहां पर भी यहाँ पर कुछ सात भेद जो है हम देखते हैं। देखिए ललित साहित्य से संबंधित जो भी अनुवाद करेंगे तो वो इसके अंतर्गत आ जाता है, ललित साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत। और वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद, विज्ञान के क्षेत्र में, साइंस में और टेक्नोलॉजी में जो अनुवाद किया जाता है वो किसके अंतर्गत आता है, वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद के अंतर्गत। और धार्मिक जो पौराणिक ग्रंथ है उनको अगर आप अनुवाद करेंगे तो वो धार्मिक पौराणिक ग्रंथ के अंतर्गत, मतलब साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत आ जाती है। विधि मतलब कानून का, और प्रशासनिक अनुवाद उसके क्षेत्र में करने वाले अनुवाद सभी क्या है, प्रशासनिक अनुवाद के अंतर्गत आ जाते हैं। और क्या है यहाँ पर समाज शास्त्र, मानविकी क्षेत्र में जो किया जाता है अनुवाद उसे क्या है यहाँ पर जो है मानविकी एवं समाजशास्त्र के अंतर्गत उसके अनुवाद के विधि की या फिर प्रकार के हैं अंतर्गत हम देख सकते हैं। ठीक है, अभी हमने अनुवाद की अर्थ, परिभाषा और उसकी प्रक्रिया, उसके महत्व और उसके साथ साथ उनके जो प्रकार है उसको बहुत ही संक्षिप्त रूप में हमने देखा। तो अभी प्रश्न यह आता है कि आपके प्रश्न पत्रिका में किस तरह पूछेंगे, कितने अंक के लिए पूछेंगे। देखिए कितने अंक के लिए पूछेंगे यहाँ पर, पांच अंक के लिए। ठीक है, पांच अंक के लिए जो है आपको यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा। तो कैसे पूछेंगे, देखिए यहाँ पर कन्नड़ में और अंग्रेजी में, ये जो है यहाँ पर प्रश्न है। इसमें एक वाक्य देंगे कन्नड़ में और उसी को अंग्रेजी में भी जो है एक वाक्य, वही एक प्रश्न है आपके लिए, उसको देंगे, उसे आपको हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए यहाँ पर आपको क्या रहता है, हिंदी में अनुवाद कीजिए करके पांच वाक्य पूछेंगे, तो एक एक वाक्य के लिए एक एक अंक, एक वाक्य के अनुवाद आप सही तरीके से कर पाए तो उसके लिए एक अंक, एक सही उत्तर के लिए एक अंक, एक सही अनुवाद के लिए एक अंक, इस तरह पांच अंक जो है, पांच प्रश्न जो है आपको पांच अंक के लिए पूछेंगे। देखिए यहाँ पर कैसे पूछेंगे, देखिए कन्नड़ में यहाँ पर प्रश्न है, ನಾವು ಎಲ್ಲಾ ಧರ್ಮಗಳನ್ನು ಗೌರವಿಸಬೇಕು। We should respect all religions. ये प्रश्न है आपके लिए, ठीक है, आपको उसका उत्तर लिखना है। क्या है इसका उत्तर? देखिए, हमें सब धर्मों का आदर करना चाहिए। देखिए मैंने कहा स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा करके, तो यहाँ पर ये दोनों जो है स्रोत भाषा बन जाती है। इसमें जो भाषा आप भली भांति जानते हो या फिर जिस भाषा को आप बहुत अच्छे से जान सकते हो या फिर पहचान सकते हो या फिर क्या है उसके बारे में ज्ञान आपको है। एग्जाम्पल, आप कन्नड़ा में बहुत ही अच्छे से पढ़कर जो है उसे समझ सकते हो तो कन्नड़ा को लीजिए, कन्नड़ा के जो वाक्य है उसको लीजिए, या फिर अंग्रेजी, हाँ मैं अंग्रेजी में अच्छे से पढ़ सकता हूँ, उसके अर्थ को समझ सकता हूँ, तो अंग्रेजी का जो वाक्य है वो भी देंगे आपको। तो यहाँ पर दोनों भी देंगे प्रश्न के रूप में, कन्नड़ा के वाक्य और उसी अर्थ को जो है पर अंग्रेजी में भी देंगे। तो दोनों में से जिसको आप अच्छे से, जिसका ज्ञान आपको अच्छे से है, जिस भाषा का ज्ञान जिसे आप पढ़कर बहुत ही अच्छे से समझ सकते हो, तो उस भाषा में आप उस वाक्य को पढ़िए और उसका उत्तर जो है हिंदी में आपको लिखना है। जैसे यहाँ पर हमें सब धर्मों का आदर करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर ಭಾರತ ದೇಶವು ಕೃಷಿ ಪ್ರಧಾನ ದೇಶವಾಗಿದೆ करके पूछेंगे। देखिए India is an agricultural country, तो इसको आप हिंदी में जो है अनुवाद करना है तो भारत एक कृषि प्रधान देश है करके। देखिए यहाँ पर जैसे वाक्य शुद्धि या फिर वाक्य रचना के संदर्भ में मैंने आपको बताया था, वाक्य शुद्धि के संदर्भ में वो आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, है ना। उस संदर्भ में मैंने वाक्य के संदर्भ में जो कहा था तो उसे याद रखकर आप यहाँ पर अनुवाद जो है कर सकते हो। अगर आप वाक्य रचना के बारे में आपको अच्छे से ज्ञान है तो अनुवाद भी यहाँ पर आप बहुत ही सरलता से कर सकते हो। ನೆಕ್ಸ್ಟ್, ನಮ್ಮ ಇತಿಹಾಸ ಮತ್ತು ಪರಂಪರೆಗಳು ಬಹಳ ಪ್ರಾಚೀನವಾದವು. Our history and traditions are very old. तो हिंदी में उसका उत्तर क्या है? हमारा इतिहास, हमारी परंपराएं बहुत प्राचीन है। देखिए यहाँ पर स्रोत भाषा के ज्ञान और उसके साथ साथ लक्ष्य भाषा का ज्ञान भी आपको रहना बहुत ही जरूरी है। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर हिस्ट्री के लिए हिंदी में क्या कहते हैं और ट्रेडिशंस के लिए हिंदी में क्या कहते हैं, इसका ज्ञान रहना बहुत ही जरूरी है, तभी जाके आप अनुवाद कर सकते हो।
जब स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा दोनों का ज्ञान आप में होता है तभी तो आप यहाँ पर क्या है अनुवाद कर सकते हो। ನೆಕ್ಸ್ಟ್, ಮಹಾತ್ಮ ಗಾಂಧೀಜಿಯವರು ಸತ್ಯ ಮತ್ತು ಅಹಿಂಸೆಯನ್ನು ಪಾಲಿಸುತ್ತಿದ್ದರು. Mahatma Gandhi was follower of truth and non violence. यहाँ पर भी सेम है, नॉन वायलेंस के लिए और ट्रुथ के लिए HINDI में क्या कहते हैं, ये अगर आपको अच्छे से पता है तो उसकी जो वाक्य रचना जो है HINDI में आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। या फिर देखिए यहाँ पर एक अच्छा जो है आपके लिए क्या है, देखिए अगर आप कन्नड़ा पढ़ के उसको HINDI में अनुवाद करेंगे तो बहुत ही सरलता से आप अनुवाद कर सकते हो, इंग्लिश से भी बेटर। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर कुछ वर्ड सेम आ जाते हैं, जैसे सत्य सत्य, अहिंसे अहिंसा, है ना। इसलिए ये ठीक है, भली आप अंग्रेजी में भली बात ही जो है यहाँ पर पढ़कर समझ सकते हो, फिर भी एक बार कन्नड़ा पर भी नजर डालिए, कन्नड़ा का जो वाक्य रहता है उस पर भी नजर डालिए, क्योंकि कुछ शब्द जो है यहाँ पर सेम आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर परंपरेಗಳು, परंपराएं है ना, तो यहाँ पर उत्तर क्या आता है, महात्मा गांधी जी सत्य और अहिंसा के पालक थे, है ना। देखिए पालिसुत्तिद्दरु, पालक थे। तो इस तरह क्या है अनुवाद करते समय कुछ बात जो है आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। ठीक है, आप इंग्लिश में पढ़कर अगर बहुत ही अच्छे से आप HINDI में अनुवाद कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। तब जाकर कुछ वर्ड का जो है एग्जाम्पल यहाँ पर ले लीजिए कि यहाँ पर देखिए ट्रुथ के लिए HINDI में क्या कहते हैं, आपको जल्दी से समझ में नहीं आया तो एक बार कन्नड़ा में देख लीजिए, उसका वाक्य, उस वाक्य को भी पढ़ लीजिए। देखिए सत्य सत्य, अहिंसा अहिंसे अहिंसा, ठीक है। इस तरह जो है आप दोनों जो है कन्नड़ में जो वाक्य दिया गया होता है और इंग्लिश में जो वाक्य दिया गया होता है उन दोनों को अच्छे से पढ़िए, पहले उसका विश्लेषण कीजिए, जिस तरह हमने प्रक्रिया में देखा था उसको अर्थ को जो है आप समझिए, उसके बाद जो है आप क्या करेंगे HINDI में अनुवाद करना आपको चाहिए। और एक प्रश्न, ಗೌತಮ ಬುದ್ಧನಿಂದ ಬೌದ್ಧ ಧರ್ಮವು ಸ್ಥಾಪಿತವಾಯಿತು. Buddhism was founded by Gautam Buddha. तो इसका यहाँ पर उत्तर क्या है, गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की। गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की। ठीक है, अभी आपको समझ में आ गया कि किस तरह यहाँ पर अनुवाद किया जाता है, अनुवाद क्या है, किस तरह किया जाता है। तो पांच अंक के अंक के लिए रहता है तो बहुत ही आसानी से यहाँ पर आप अंक प्राप्त कर सकते हो। एक बार कन्नड़ा में भी यहाँ पर पढ़िए और अंग्रेजी में भी पढ़िए, पहले उसका विश्लेषण कीजिए, मतलब उसके उसको पढ़कर उसके अर्थ को समझिए, बाद में उसकी वाक्य रचना जो है HINDI में कीजिए, मतलब उसके अनुवाद जो है HINDI में कीजिए। धन्यवाद।